खूबसूरत और लंबे बाल पाना तो हर किसी की चाहत होती है, पर क्या करें, आज के गलत खान पान की वजह से हमारे बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, बाल झड़ने लगते हैं, बाल टूट रहे हैं, रफ़ हो जाते हैं। तो इसी समस्या को दूर करने के लिए मैं आपके लिए ये टॉनिक लेकर आई हूँ। तो मैंने इसे कैसे बनाया चलिए देखते हैं। यहाँ मैंने ली है प्याज। आपको एक प्याज लेना है जो गुलाबी कलर का हो, ये देख लेना आप, गुलाबी कलर का प्याज लेना है। छोटे छोटे टुकड़ों में हमें इसे काटना है और इनके छिलकों को फेंकना नहीं है, हम इनके छिलकों का भी यूज़ करेंगे। अब बहुत अच्छे से ये देख लीजिए। यहाँ मैं ले रही हूँ अब एक प्लांट वाला एलोवेरा, यहाँ प्लांट वाला ही लेना है। इसकी आधी लीव्स लेनी है हमें और इसके सारे कांटों को साइड से हमें अच्छे से निकालना है और हमें इसको काटना है। एलोवेरा हमारे बालों में जो डेंड्रफ है उसे दूर करता है, हमारे बालों में शाइन लाता है, बालों का झड़ना भी रोकता है। और प्याज है ना, प्याज हमारे बालों में जो हमारी नई hair growth करती है। तो मैंने इसे अच्छे से काट लिया है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ पेन, जो डेढ़ गिलास भर के हमें इसमें पानी डालना है। और पानी डालने के बाद अब ये प्याज के छिलके अपने सारे ही जो हमने चीज़ें काटी हैं, प्याज एलोवेरा, उनको हमें इसमें पानी में डालना है। डालने के बाद मैं डालूँगी यहाँ पे एक छोटी कटोरी चावल। जी हाँ, चावल चावल हमारे बालों में कंडीशनिंग का काम करता है। और दो चम्मच भर के यहाँ डालना है मेथी दाना और एक चम्मच भर के यहाँ पे डालूंगी करी लीव्स का पाउडर। मेरे पास करी लीव्स नहीं थी, आप पाउडर भी डाल सकते हैं, और आपके पास हो तो आप करी लीव्स डाल सकते हैं इसमें। अच्छे से हमें तेज़ गैस पर हमें इसको बॉईल करना है और पानी हमारा आधा गिलास पानी रह जाए, एक गिलास डेढ़ गिलास पानी से। और आप ये चेक कर लेना कि अगर चावल हो गए हैं, हाथ से मसले जा रहे हैं और ये मेथी दाना, तो इसका मतलब हमारा ये टॉनिक तैयार हो चुका है। अब इसे मैंने एक पैन में दूसरे बर्तन में निकाल लिया है और ये टॉनिक ठंडा हो जाए, हमारा ये पानी, ये जो मैजिकल पानी बना है ये ठंडा हो जाए। अब इसमें मैं डालूंगी रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की पाँच बूंदें। ये देखिए रोज़मेरी, रोज़मेरी हमारे बालों की hair growth को ठीक करता है, हमारे बालों के डेंड्रफ को ठीक करता है, ये नए बाल उगाने में हमारी मदद करता है। अब इस अपने बालों में इसे लगाना है। बालों में लगाने से पहले अपने अच्छे से कॉम कर लें जिससे बाल उलझे ना, और मांग कर करके अपने सारी ही मांग में अपने स्कैल्प में इसको लगाना है। लगाने के बाद इसको आधा से एक घंटे के लिए इसे आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू कर सकते हैं इसमें। और आप इसे अगर हफ्ते में तीन बार लगाते हैं तो दो हफ्तों में आप देखोगे आपके नए बाल आना ग्रोथ हो रही है, आपके नए बाल आने की शुरुआत हो रही है और आपका जो डेंड्रफ है, हेयर फॉल है वो रुक रहा है आप, और आपके बालों में शाइन आ रही है हेयर। ये टॉनिक इतना पावरफुल है ना कि आप खुद इसका इस्तेमाल करके देखोगे कि बाल कितने ग्रोथ कर रहे हैं, कितने मुलायम शाइन हो रहे हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना, कमेंट में बताना कि कैसा लगा। बाय बाय, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।